notch antenna, देखे notch antenna क्या होता है, जैसे slot antenna होता है, ऐसे ही notch antenna भी होता है, इसमें एक shape की notch होती है, एक approximately shaped होती है, sheet होती है, यह open ended slot antenna होगा, जा फिर open ended slot antenna भी notch antenna को बोल सकते हैं, इसमें क्या होगा, कि एक notch होगी, यह क्या होगी, यह notch होगी, इसमें एक notch होगी ठीक है और इसे वज़ासे से notch antenna बोलते हैं इसकी जो shape होती है notch की तरह होती है और इसकी जो होती है cut out होती है उसे edge से एक large metal surface होता है जो की connected होता है RF source के साथ और यह जो metal का surface होता है यह cut होता है इसमें एक cut होता है side से edge से इसके cut होता है जो कि इसे notch बोलते हैं यह notch होगा इसे open ended slot antenna भी बोला जा सकता है जो की carry और johnson ने describe गिया था इसमें three axes है x y and z axes इसके according देखिए एक broadband radiator है जो की aircraft में radiators की तरह इसका use किया जाता है देखिए इसमें क्या है कि three axes हैं इसके according इस center में हमारी notch होगी इसके center से the axis के cross जो एंगल बनेगा वो और यहां पर एक वाय के cross this line पर जो एंगल बनेगा इस पॉइंट पर किसे एक particular point पर जहां तक रेडियेशन होती है न इफाय और इथीटा जो इसके field होती है ठीक है न तो देखिए यह इसका डायग्राम है open-ended slot antenna का या पिर notch antenna का जो एथीटा है वो एक particular plane पे होगा ठीक है x-axis के और इफाय जो perpendicular होगा किसके x-axis के ठीक है न इफाय जो कि perpendicular होगा x-axis के तो इसमें इसका जो radiation pattern है किस तरफ फॉर्म में बनेगा देखिए यह जिसकी जो field pattern होता है नोच का वो semi-infinite screen होगा इसमें x और z plane जो होगा यानि कि यह वाला plane और यह वाला plane x plane और z plane screen का वो normal to screen वो screen में होगा यानि screen form में होगा जबकि y और जो z होगा वो normal to screen होगा ठीक है न यानि x और z तो screen को represent करेगा और z और y जो normal to screen होगा अब इसमें देखिए कि जो radiation pattern है वो किस form में बनता है यह जो है यह यहाँ पर 5 जो है वो zero degree represent करेगा और उपर यह जो चीज है यहाँ पर यह represent करेगा 180 degree को तो इसका radiation pattern कुछ इस form में बनेगा center से circular आएगा और circular form में निचे आके बनेगा यह इसका radiation pattern होता है नोच एंटीने का जलतर यूज एरक्राफ्ट में किया जाता है और इसमें जो edge wing surface होता है edge wing surface जो जो उसमें एक field होता है एक dielectric material के साथ जो कि aerodynamic smooth material का होता है इसमें देखिए एक dielectric material होगा जो कि एक aerodynamic smooth बनाएगा इसमें और यही नोच एंटीना को represent करता है Thank you Thank you for watching this video और जाधा updating videos के लिए आप हमारे channel learn and grow पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं Thank you